Now next one again working of important method of string class called as intern methods. Intern method का जस्ट बेसिक बिहेवियर क्या है, जब भी आप जावा के अंदर स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट न्यू कीवर्ड्स के थ्रू क्रिएट करते हैं using new keyword, new keyword के केसेस में ऑलवेज स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है इनसाइड हीप एरिया। सेम है अगर आप जावा के इसमें स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट डबल कोट्स के थ्रू क्रिएट कराते हैं, इस केस में ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है inside string constant pool memory. Clear? String constant pool memory में कभी भी डायरेक्टली न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट होंगे, सबसे पहले एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट सर्च होता है। अगर एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट फाउंड हो रहा है then only new object create होने के चांसेस होंगे, जबकि फर्स्ट केसेस में every time new object create होगा inside heap area. But sometime suppose that अगर आपने कोई जावा ऑब्जेक्ट न्यू कीवर्ड के थ्रू क्रिएट कराया है, बट इस पर्टिकुलर न्यू कीवर्ड के रिस्पेक्ट में अगर आप स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल मेमोरी को रेफर करना चाहते हो और सेम न्यू कीवर्ड के केस में string object again pool memory में क्रिएट कराना चाहते हो, तो इस केस में यूज करेंगे as intern method. For examples, ये सभी हो सकता है आपको कंफ्यूजन हो, मैं जस्ट एक एग्जांपल प्रोवाइड करूँ तो आपके लिए इजीली समझना पॉसिबल है। इस इस पर्टिकुलर केस में टोटल मैं टू स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर रहा हूँ, like a string S one, string S one equals to new string. First case में जस्ट स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है यूजिंग न्यू कीवर्ड। इस प्रोसेस में बता सकते हैं टोटल स्ट्रिंग क्लास के कितने ऑब्जेक्ट्स क्रिएट होंगे, two objects. Means double quotes के केस में सेम एबीसी कंटेंट्स के लिए ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा inside string constant pool, then new keyword के लिए अगेन न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा इनसाइड हीप एरिया। टोटल कितने ऑब्जेक्ट कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं इस केस में, टू ऑब्जेक्ट। इस प्रोसेस को मैं ऑलरेडी बिगिनिंग सेशन में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। सेम एज स्ट्रिंग क्लास का एक और ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है, string S two equals to A B C. Second process में अगर कंटेंट्स की बात करें ऑब्जेक्ट के दोनों ही केसेस में कंटेंट्स कैसे सेम, लेकिन सेकंड केस में ऑब्जेक्ट किस फॉर्म में क्रिएट कराना चाहते हैं inside string constant pool. This is the first case. After this statement अगर मैं राइट डाउन करता हूँ system dot out dot println comparing by using equal equal operator S one equal equal S two. Clear? ठीक है, इस केस में आपको रिजल्ट क्या मिलेगा, एक्सपेक्टेड आउटपुट क्या है इसका, फॉल्स। रीजन मीन्स इस केस में टू रेफरेंस वेरिएबल्स क्रिएट हुए हैं एज अ एस वन और S two. In first case, first case में जावा केस में स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट क्रिएट किया using new keyword. New keyword के केस में स्ट्रिंग क्लास का ऑब्जेक्ट किस प्लेस पर क्रिएट होगा, inside heap area. Means top में कंसीडर करना जाए string constant pool memory and heap memory. Then जब ये कंस्ट्रक्टर्स के थ्रू इनिशियलाइजेशन परफॉर्म हुआ तो सबसे पहले डबल कोट्स के फॉर्म में क्रिएट किया रहा स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट। डबल कोट्स के केस में सेम स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट क्रिएट हुआ inside string constant pool. इस स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल में एबीसी एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट है, नॉन एग्जिस्टिंग नॉन एग्जिस्टिंग। तो सबसे पहले स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल में स्ट्रिंग टाइप का ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा विद कंटेंट्स एबीसी।
Suppose address is hundred, लेकिन इस ऑब्जेक्ट का कोई भी रेफरेंस वेरिएबल फाउंड नहीं हो रहा। फाइनली कंस्ट्रक्टर में पास क्या हो जाएगा, क्रिएटेड ऑब्जेक्ट का address something hundred. Then finally new keyword से जब ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा inside heap area, then heap area के अंदर again one more new string object create होगा और न्यू ऑब्जेक्ट के केस में इसका एड्रेस भी कैसा होगा, कंप्लीटली न्यू और डिफरेंट। लेकिन इस हीप मेमोरी के केस में स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट में कंटेंट्स कैसे आसान होंगे, सेम कंटेंट्स। इस प्रीवियस केस में ऑब्जेक्ट में कंटेंट्स क्या है, ए बी सी, इसलिए इस केस में भी आसान क्या हो जाएगा, ऑल्सो ए बी सी। तो फाइनली इस प्रोसेस में स्ट्रिंग टाइप के टोटल कितने ऑब्जेक्ट्स क्रिएट हुए, there are two objects, one object inside string constant pool, another object inside heap memory. लेकिन न्यू कीवर्ड इस केस में रिटर्न क्या करेगा, हीप एड्रेस, और हीप के केस में एड्रेस मैंने टू हंड्रेड एज्यूम किया, इसलिए एस वन में क्या आसान होगा, result as two hundred. Object two है, लेकिन अभी आपके पास स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल वाला ऑब्जेक्ट कहीं भी इसका एड्रेस अवेलेबल है क्या, नहीं, मीन्स अभी भी ऑब्जेक्ट किसी भी रेफरेंस के थ्रू पॉइंट नहीं हो रहा है। Then second case में मैंने अगेन ऑब्जेक्ट क्रिएट करा using directly double quotes. Double quotes के केस में ऑब्जेक्ट डायरेक्टली क्रिएट होगा inside string constant pool. String constant pool में डायरेक्टली न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं होगा, सबसे पहले एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा और एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट सर्च होगा, एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट ऑलरेडी अवेलेबल, इसलिए डायरेक्टली इस केस में रिटर्न क्या हुआ, एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट का base address means hundred, hundred is assigned to the reference variable S two. Then S two इस एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट को पॉइंट करना स्टार्ट करेगा। फाइनली इस केस में जब कंपैरिजन परफॉर्म कराएं then S one में क्या स्टोर है two hundred and S two में क्या स्टोर है हंड्रेड, मीन्स फाइनली इसका रिजल्ट क्या मिलेगा आपको, ट्रू और फॉल्स, कंप्लीटली फॉल्स, और output of this code is false. This is the first case. Then इस केस में मैं जस्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ working of intern method. Intern method का जस्ट वर्किंग क्या है, अगर हीप मेमोरी में आपके पास कोई मीन्स कोई भी रेफरेंस वेरिएबल अगर हीप मेमोरी को पॉइंट कर रहा है, अगर सेम ऑब्जेक्ट आप स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल में फोर्सफुली क्रिएट कराना चाहते हैं, स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल की लोकेशंस को पॉइंट कराना चाहते हैं, then इस केस में यूज क्या करोगे, इंटर्न मेथड। Then इस केस में मैंने नेक्स्ट टाइम मैंने कॉल किया एस टू इक्वल्स टू और एस वन, क्योंकि अभी एस वन के थ्रू हीप मेमोरी पॉइंट किसके थ्रू रहा है, एस वन के थ्रू। सेम एस वन के थ्रू मैं पॉइंट क्या कराना चाहता हूँ, string constant pool memory S one equals to S one dot intern, S one dot intern. इस मेथड का वर्किंग क्या है, करंट स्ट्रिंग एस वन के कंटेंट्स के लिए स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल मेमोरी में न्यू ऑब्जेक्ट क्रिएट करना। लेकिन currently string constant pool memory से एस वन के अंदर कंटेंट्स क्या है, ए बी सी, और ए बी सी वाला ऑब्जेक्ट स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल में ऑलरेडी कैसा है, एग्जिस्टिंग ऑब्जेक्ट। Then इस पर्टिकुलर केस में इंटर्न मेथड रिटर्न क्या करेगा, address of string constant pool memory which is hundred. Then S one में नेक्स्ट टाइम क्या आसान होगा, हंड्रेड। जैसे ही एस वन में मीन्स हंड्रेड स्टोर होगा, then immediately S one इस एग्जिस्टिंग लोकेशंस को पॉइंट करना स्टार्ट करेगा। मीन्स सेकंड टाइम अगर आप कंपैरिजन परफॉर्म कराओगे system dot out dot print l n S one equal equal S two, S one में क्या स्टोर है करंटली हंड्रेड और एस टू में भी क्या है ऑल्सो हंड्रेड।
Then इस केस में रिजल्ट क्या मिलेगा, फॉल्स हो और true, means true. Clear? Means intern method का एग्जैक्टली पर्पज क्या है, मीन्स फोर्सफुली किसी भी स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल मेमोरी में क्रिएट कराना। क्लियर? सेम है जिस केस में आप पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को डायरेक्टली इनिशियली भी डायरेक्टली सॉरी इस पर्टिकुलर केस में फर्स्ट केस में न्यू कीवर्ड के थ्रू ऑब्जेक्ट का क्रिएट हुआ था इनसाइड हीप मेमोरी, आपके लिए directly string constant pool memory में क्रिएट कराना पॉसिबल था by calling intern method. Intern method object creation time पर भी कॉल करना पॉसिबल था। इस अगेन न्यू कीवर्ड के थ्रू पहले हीप मेमोरी में ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा, लेकिन ये हीप ऑब्जेक्ट इंटर्न मेथड के थ्रू क्रिएट मीन्स क्रिएट क्या हो जाएगा, string constant pool memory. Means new keyword के अकॉर्डिंग एड्रेस किसका आएगा, हीप एरिया, लेकिन इंटर्न मेथड इटसेल्फ एड्रेस किसका रिटर्न करेगा, स्ट्रिंग कांस्टेंट पूल मेमोरी। इसलिए एस टू एस वन में डायरेक्टली एड्रेस किस लोकेशन का असाइन होगा, string constant pool memory. Means this is the purpose of intern method.